नमस्कार, मेरा नाम है रीटा और आप देख रहे हैं Nedrick Punjab. Non-veg यानी कि मांस को लेकर अलग अलग धर्म के अपने अलग अलग विचार हैं। क्रिश्चियन और मुसलमानों में मांस खाना आम बात है, तो वहीं हिंदू धर्म में मांस खाने को पाप के समान माना जाता है। आज बात करेंगे सिख धर्म के बारे में। क्या सिख धर्म के लोगों को मांस खाना चाहिए या नहीं, इसको लेकर Guru Nanak देव जी क्या कहते हैं ये जानेंगे। आज इस पूरे बात को हम डिटेल में जानेंगे और आपको भी बताएंगे कि सिख धर्म में इसका क्या उल्लेख है। सिख धर्म में मांस खाने को लेकर काफ़ी कंफ्यूजन है। कुछ लोग मांस खाने को सही मानते हैं तो कुछ नहीं। मांस खाने को लेकर Guru Nanak देव जी के विचार को जान लेते हैं। एक बार की बात है जब Guru Nanak Dev ji Kurukshetra की यात्रा पर गए थे। वहां मांस खाने को लेकर ही एक पंडित के साथ ही उनकी बहस हो गई थी। तब Guru Nanak देव जी ने बड़ा ही शानदार जवाब दिया। Guru Nanak देव जी ने कहा, पंडित जो मनुष्य है वो माँ से पैदा होता है। जब वो माँ के गर्भ में होता है तो वो माँ का मांस खाता है, वही उसको खुराक के तौर पर मिलता है जिसे खाकर वो अपना जीवन शुरू करता है। जब मनुष्य माँ के गर्भ से बाहर आता है तो वो स्तन रूप में मांस खुराक मिलती है। जीवन की शुरुआत से ही मांस मनुष्य के साथ जुड़ जाता है, तो तुम कैसे कह सकते हो कि वो एक शाकाहारी है? Guru Nanak देव जी ना तो मांस खाने के पक्ष में हैं, ना ही इसके खिलाफ हैं। वो ये भी नहीं कहते कि आप non-veg खाओ और ना ही ऐसा करने से रोकते हैं। उनका कहना है कि इंसान की अपनी मर्जी होती है, वो जो करना चाहे, जो खाना चाहे। सिखों की पवित्र पुस्तक गुरु ग्रंथ Sahib में मांस खाने को लेकर बहस करना मूर्खता बताया गया है। इसमें कहा गया है कि केवल मूर्ख ही ये बहस करते हैं कि मांस खाया जाए या नहीं खाया जाए। कौन परिभाषित कर सकता है कि कौन सी चीज़ मांस है और कौन सी चीज़ नहीं? कौन जानता है पाप किसमें है, शाकाहारी होने में या मांसाहारी होने में? सिख धर्म में मांस खाने का निर्णय व्यक्ति पर छोड़ दिया गया है। हालांकि सिखों के दसवें Guru गुरु गोविंद Singh जी ने अमृतधारी सिखों या जो सिख रेहत मर्यादा का पालन करते हैं उन्हें कुत्था मांस या वो मांस जो कर्मकांड के तहत पशुओं को मारकर प्राप्त किया जाए उसे खाने से मना करा है। अमृतधारी जो कुछ सिख संप्रदायों जैसे अखंड कीर्तन जत्था, दमदमी टकसाल, नामधारी से संबंधित हैं, वो मांस और अंडे के सेवन से सख्त खिलाफ हैं। यानी कि सिख धर्म में ऐसा कहीं पर भी नहीं लिखा है कि आप मांस खाओ या नहीं खाओ। हालांकि ये बात उन लोगों के लिए ज़रूर कही गई है जिन लोगों ने Amrit चखा है। तो इस बात पर बहस करना वाकई में बेफिजूल होगा कि सिख धर्म में मांस खाना चाहिए या नहीं खाना चाहिए। सारी डिटेल हमने आपको दे दी है। आपको ये वीडियो कैसी लगी हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। बने रहिए हमारे साथ। नमस्कार।
आप देख रहे हैं नेड्रिक न्यूज, साहस सच कहने का।